बच्चों इस क्वेश्चन को देखिए, समीकरण हल कीजिए। ये समीकरण है tan inverse of x minus one plus tan inverse of x plus one is equal to tan inverse three x minus tan inverse x. ये क्वेश्चन है। अब इसको हल करते हैं। तो हमको दिया है, दिया गया समीकरण क्या है नोट कर लेते पहले। Tan inverse of x minus one plus tan inverse of x plus one और राइट हैंड साइड है is equal to tan inverse three x minus tan inverse of x. अब लेफ्ट हैंड साइड में देखिए बच्चों, यदि हम गौर से देखें tan inverse x plus tan inverse y और राइट हैंड साइड देखें तो tan inverse x minus tan inverse y, ये दोनों फार्मूला आपको याद रखना है। ठीक है बच्चों, यदि ये दोनों शर्त याद रख लेते हैं तो इसके हल जो हमें मिलेगा उसके लिए शर्त क्या होगा हम यहाँ से देख सकते हैं। देखिए दो फार्मूला बच्चों, इसको याद रखें। जो पहला जो फार्मूला जैसे प्लस के लिए, तो आप tan inverse x plus tan inverse y is equal to tan inverse of x plus y upon one minus x into y. लेकिन इसके लिए जो शर्त है जहां x into y is less than one, और दूसरा आपको याद रखना है माइनस वाला राइट हैंड साइड में लगाने के लिए tan inverse of x minus tan inverse of y is equal to tan inverse of x minus y upon one plus x into y. यहाँ पर जो शर्त है वो x into y is greater than minus one है। ये दोनों शर्त को याद रखना है। चलिए हम इसमें ये दोनों फार्मूला अप्लाई करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में पहला वाला फार्मूला अप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा बच्चों tan inverse of x plus y यानी x minus one plus x plus one by one minus x minus one into x plus one. ठीक इसी प्रकार से राइट हैंड साइड में भी अप्लाई करते हैं बच्चों। क्या x minus y tan inverse of three x minus x upon one plus three x into x.
अब आपको पहले भी बताया जा चुका है इसमें मुख्य क्या ध्यान रखना है। समीकरण हल करते समय दोनों पक्षों में समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन लाना ताकि हम उसको हटा सकें। दोनों पक्षों का टेन ले लीजिए, दोनों पक्षों का टेन लेंगे तो ये हट जाएगा और ये बच जाएगा x plus x two x minus one plus one zero हो गया, नीचे one minus x square minus one square हो गया, इधर three x minus x two x हो गया और इधर one plus three x into x, ये ध्यान रखना x, three x into x three x square. अब हम इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, दोनों तरफ नंबर को कैंसिल कर दिया, टू कैंसिल हो जाएगा। इसको हम आगे हल करते हैं तो क्या बन गया, x अपान ये हो गया one plus one two minus x square और x upon one plus three x square. ठीक है बच्चों, अब इसको हम लिख सकते हैं x into one plus three x square is equal to x into two minus x square. अब हम इसको इक्वेशन बनाते हैं, इसको पक्षांतर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा x into one plus three x square minus x into two minus x square is equal to zero. X is the common, one plus three x square minus two plus x square. Simplify कीजिए, सरल कीजिए, तो ये हो गया आपका x into three x square plus x square four x square one minus two minus one. तो इसके दो जवाब x is equal to zero और दूसरा जवाब एक्स स्क्वायर यानी four x square minus one is equal to zero, then x is equal to one by four, then x is equal to plus minus one by two, there implies x is equal to plus minus one by two. तो अब यहाँ पर x के तीन मान आ रहा है, x के तीन मान आ रहा है यहाँ पर, zero minus one by two plus one by two. तो अब आपको जो शर्त है, पहला शर्त, पहला शर्त में जैसे ये दोनों का गुणनफल क्या होना चाहिए, लेस देन वन होना चाहिए। X minus one, उत्तर की जांच कर लेते हैं इसमें से तीनों में से कौन सा हल है। तो हम पहला शर्त है x minus one into x plus one is less than one होना चाहिए, और दूसरा जो है दूसरा ये वाला फार्मूला लगा है राइट हैंड साइड में, x इंटू वाई, यहाँ के लिए x क्या है, थ्री एक्स है, तो three x into x is greater than minus one होना चाहिए, यानी ये x square is greater than minus one by three और इधर x square minus one is less than one, then x square less than two होना चाहिए। ठीक है, तो आप दोनों शर्तों को आप देखिए, पहले इनको देख लीजिए फिर इनको देख लीजिए। जैसे हम जीरो, जीरो जो है दोनों से, दोनों को संतुष्ट कर रहा है। देखिए यहाँ पर zero is less than two, ठीक है, जीरो का whole square is less than two, यानी zero is less than two सही है। ठीक है, one by minus one by two ले लो, माइनस वन बाई टू का स्क्वायर क्या आता है, वन बाई फोर आता है जो दो से छोटा है, और वन बाई टू का स्क्वायर भी फोर वन बाई फोर आता है जो कि दो से लेस है। मतलब ये तीनों मान zero minus one by two plus one by two तीनों इसको संतुष्ट कर रहा है। सेकंड में देखिए जीरो का स्क्वायर जीरो संतुष्ट कर रहा है, ठीक है, जीरो का square zero which is greater than minus one by three. चूंकि निगेटिव और तीनों पॉजिटिव आ रहा है, स्क्वायर होने पर तीनों पॉजिटिव आ रहा है, यानी माइनस वन बाई टू का स्क्वायर ये भी माइनस वन बाई थ्री से ग्रेटर है, और वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई फोर ही आ रहा है, पॉजिटिव आएगा तो निगेटिव नंबर से ग्रेटर होगा। इसका मतलब दोनों शर्तों को ये तीनों मान संतुष्ट कर रहा है, zero minus one by two plus one by two, इसका मतलब तीनों ही इनके हल होंगे। तो हम लिख सकते हैं अभिष्ट हल, x का मान जीरो भी लेना है, माइनस वन बाई टू लेना है और प्लस वन बाई टू लेना है, तीनों ही इस इक्वेशन का हल होगा। तो बच्चों ये ध्यान रखना है कि जब एक से अधिक मान आता है तो जिस फार्मूला में आपने अप्लाई किया है उसका शर्त को ध्यान पे रखना है, उस शर्त को संतुष्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। क्वेश्चन है, समीकरण हल कीजिए, और ये समीकरण है tan inverse of x plus one plus tan inverse of x minus one is equal to eight by thirty, sorry tan inverse of eight by thirty one. इस समीकरण को हल करना है।
तो चलिए इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले हम दिया गया इक्वेशन है उसको लिख लेते हैं। Tan inverse of x plus one plus tan inverse of x minus one is equal to tan inverse of eight by thirty one. बच्चों अब दोनों पक्षों को ऑब्जर्व करिए, अवलोकन करिए। Right hand side tan inverse one एक पद है, जबकि लेफ्ट हैंड साइड में दो पद है। तो ये कोशिश करिए कि ये भी टेन इनवर्स के एक पद के रूप में आ जाए। तो हम कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे ये ध्यान रखना है। ठीक है बच्चों, यदि हम इसमें फार्मूला अप्लाई करते हैं लेफ्ट हैंड साइड में क्या दिख रहा है, tan inverse of this plus tan inverse of this, यानी tan inverse x plus tan inverse y इस रूप का दिख रहा है, और is equal to इसको एक कोण के रूप में लिखा जा सकता है tan inverse of x plus y upon one minus x into y where x y is less than one. ये ध्यान रखना है। तो इसमें जब हम फार्मूला लगाएंगे तो इन दोनों का जो गुणनफल है लेस देन वन होना चाहिए, इस शर्त को याद रखना है। तो चलिए इसमें हम लगा देते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में फार्मूला लगाते हैं। ये हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ, क्या है फार्मूला, एक्स प्लस वाई यानी this plus this, यानी x plus one plus x minus one upon one minus x plus one into x minus one is equal to tan inverse of eight by thirty one. अब यहाँ पर ध्यान रखने बच्चों कि ये एक्स है ये वाई है, यानी आप लिख सकते हो जहां, जहां x plus one into x minus one ये लेस देन वन होना चाहिए, या लिख सकते हो x square minus one is less than one होना चाहिए, या लिख सकते हो x square is less than minus one को इधर ले जाओ प्लस टू, ये होना चाहिए, x square is less than two होना चाहिए। जब हम इसको हल करेंगे तो हम इस शर्त को देखेंगे। अब चलिए इसको हल करते हैं बच्चों। तो दोनों तरफ टेन इनवर्स आ गया, दोनों पक्षों का टेन ले लीजिए, ये टेन इनवर्स हट गया और इसको सरल कर लीजिए। X plus x two x plus one minus one zero हो गया, ये हो गया one minus x square minus one और is equal to eight by thirty one. इसके पहले आपने जो सवाल किया था उसका लेफ्ट हैंड साइड यही था बच्चों। तो ऐसे सवाल जो है किसी एक पक्ष को चेंज करके, कंडीशन चेंज करके नया सवाल बन जाता है, तो ये ध्यान रखेंगे।
तो देखिए इसको और हल करते हैं हम लोग, तो ये हो गया कैंसिल और ये हो गया थर्टी वन एक्स और ये हो गया four into one minus x square minus one. और सरल करते हैं, फोर इंटू ये क्या बन गया बच्चों, one minus x square plus one, तो टू माइनस एक्स स्क्वायर ऐसा हो गया। और सरल करते हैं, चार दूनी आठ माइनस चार एक्स स्क्वायर। अब ये वर्ग समीकरण बन रहा है, इसको मानक रूप में लिख लेते हैं, four x square plus thirty one x और प्लस सॉरी माइनस, ये दोनों को पक्षांतर इधर कर रहे हैं, माइनस आठ बराबर शून्य। अब गुणनखंड विधि से हल कर दीजिए, आठ चौक बत्तीस माइनस बत्तीस हो रहा है, इसको स्प्लिट कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस x minus x minus eight is equal to zero. ये आ गया four x, x plus eight minus one is the common, x plus eight is equal to zero. आगे हल करते हैं, ये आ गया आपका पहला गुणनखंड x plus आठ गुना दूसरा जो बच गया four x minus one is equal to zero, ठीक है। अब इसको हल करते हैं, x plus eight is equal to zero, then x equal to minus eight, और दूसरा गुणनखंड को लेते हैं four x minus one is equal to zero, then x is equal to one by four. अब x के दो मान आया, अब हमको जांच करना है बच्चों, ये शर्त है x square is less than, जांच कर लेते हैं कौन सा मान इसका अभीष्ट हल होगा। होना चाहिए x जो मान है उसका वर्ग दो से कम होना चाहिए। तो ये कितना आ रहा है बच्चों, जब हम x बराबर माइनस आठ लेते हैं तो ये आता है माइनस आठ का स्क्वायर, माइनस आठ का स्क्वायर चौंसठ is less than to, जो सही नहीं है, जो सत्य नहीं है। और जबकि दूसरा मान लेते हैं x is equal to one by four लेते हैं तो वन बाई फोर का स्क्वायर कितना हो गया, one by sixteen, one by four की square one by sixteen which is less than two. इसका मतलब ये सही है, ये सही है। जो सही नहीं है वो समीकरण को संतुष्ट नहीं कर रहे, उसको छोड़ देंगे और इसको ले लेंगे। अतः अभीष्ट हल कौन सा मान, x is equal to one by four, x equal to one by four. तो तो ज़्यादातर बच्चों यहाँ पर जब वर्ग समीकरण बनता है तो वहाँ पर आपको शर्त का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। यहाँ पर दो मान जो मिला था उनमें से केवल एक ही मान समीकरण को संतुष्ट करता है और वो है x equal to one by four.